नमस्कार साथियों, मेरा नाम है rishabhrajpoot और आप देख रहे हैं khabarhaat। तो साथियों, अभी रिसेंटली एक न्यूज सामने आती है कि bijendra singh, जो कि हरियाणा के हिसार से सिटिंग एम पी है बीजेपी के, उन्होंने बीजेपी छोड़कर congress को ज्वाइन कर लिया। तो दूसरी तरफ राजस्थान से भी एक न्यूज सामने आती है कि rahul kaswan, जो कि churu से सिटिंग एम पी है बीजेपी के, उनको इस बार बीजेपी ने टिकट नहीं दिया। अब ये वाले जो टॉपिक्स है इनको डिस्कस करना इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है, आइए समझते हैं इस वीडियो में। सबसे पहले बात करते हैं bijendra singh, जो कि हरियाणा के हिसार से सिटिंग एम पी थे। अब congress के लिए देखा जाए तो हरियाणा में ये एक विन विन सिचुएशन है। एक जाट की एंट्री हो चुकी है बीजेपी से, जो कि है bijendra singh, और एक जाट उनके पास पहले ही है, जो कि है हुड्डा साहब। अब अगर इन्होंने बीजेपी छोड़कर congress ज्वाइन की है तो इससे जाट कम्युनिटी का जो वोट है उसमें काफी ज्यादा डिक्लाइन दिख सकता है बीजेपी के खेमे में, और काफी ज्यादा बढ़ोतरी हो सकती है congress के खेमे में, because Jat community is one of the most prominent communities in Haryana. अब ये सारी जो चीजें चल रही है, अगर इसके चलते congress पार्टी किसी तरह से जाट कम्युनिटी का वोट बैंक अपनी तरफ अट्रैक्ट करने में सक्सेसफुल हो जाती है तो congress का काफी ज्यादा वोट शेयर बढ़ जाएगा हरियाणा में। अब ये तो इसका इंपैक्ट हो गया लोकसभा इलेक्शंस के ऊपर। इसके साथ आपको बता दें कि हरियाणा में नवंबर में कभी भी विधानसभा इलेक्शंस हो सकते हैं। तो अब अगर हरियाणा में congress का वोट शेयर बढ़ता है लोकसभा इलेक्शंस के लिए इस मास्टर स्ट्रोक से, तो हम ये भी प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि हरियाणा में जो आने वाले विधानसभा इलेक्शंस है उसमें लोगों का माइंडसेट क्या रह सकता है। अब दूसरी तरफ बात करते हैं राजस्थान के बारे में। याद कीजिए दो हज़ार चौदह और दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा इलेक्शंस, उनमें क्या हुआ था। राजस्थान में पच्चीस सीटें हैं और पच्चीस में से एक भी सीट congress नहीं जीत पाई थी। वहां पर उनको कंप्लीटली व्हाइट वॉश कर दिया गया था बीजेपी द्वारा। अब अगर इस बार के राजस्थान के लोकसभा इलेक्शंस में मोदी वेव का इंपैक्ट नहीं पड़ता है और किसी तरह से rahul kaswan है अपनी सीट के ऊपर से congress को विक्ट्री दिला देते हैं, तो ये congress के लिए एक बहुत बड़ी विक्ट्री होगी। अब यहां पर मैं बात करना चाहूंगा मीडिया के रोल के बारे में, क्योंकि अक्सर हमें देखने के लिए मिलता है कि जब भी कोई congress का लीडर या फिर congress का छोटा मोटा वर्कर या फिर कोई भी congress का विधायक बीजेपी को ज्वाइन करता है तो उसकी न्यूज दिन भर एजेंसीज चलाती रहती है। इनमें वो वाले वर्कर्स या फिर वो वाले विधायक भी इंक्लूडेड होते हैं जिन्हें कोई नहीं जानता। पर अभी जैसा ये हुआ कि बीजेपी के सिटिंग एमपीज ने congress को ज्वाइन किया, इसका मुझे नहीं दिखा कि इसकी कहीं उतनी ज्यादा कवरेज मीडिया हाउसेज ने चलाई। क्या इससे यह साबित किया जा रहा है कि अगर congress का छोटे से छोटा वर्कर भी बीजेपी ज्वाइन कर लेता है तो congress तो बहुत ज्यादा कमजोर पड़ जाएगी? जैसे मीडिया वाले दिखाते हैं कि इंडिया गठबंधन को एक और बड़ा झटका, congress पार्टी को लगा एक और बड़ा झटका, congress पार्टी हुई बहुत ज्यादा कमजोर। वैसा बीजेपी के साथ तो मुझे कोई केस यहां पर नहीं दिख रहा। बीजेपी के दो बड़े सिटिंग एमपीज ने पार्टी से रिजाइन करके congress पार्टी ज्वाइन की, क्या इससे बीजेपी कमजोर नहीं होगी? क्या मीडिया वाले ये वाला नैरेटिव क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं? इसके बारे में आपकी क्या राय है, कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अब इसी बीच congress भी अपनी तैयारियां खूब जोरों शोरों से कर रही है। आपको बता दिया जाए कि राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा सत्रह मार्च को महाराष्ट्र में खत्म होने वाली है, तो उसके लिए congress ने उद्धव ठाकरे को फॉर्मली इनवाइट किया हुआ है ताकि इससे इंडिया गठबंधन और ज्यादा मजबूत हो सके। तो साथियों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो इस चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और कमेंट सेक्शन में हमें अपनी राय जरूर बताइएगा कि आप इस विषय के ऊपर क्या मानते हैं। मैं हूं rishabhrajpoot, देखते रहिए khabarhaat। धन्यवाद।